इस बिस्निस में एक बार पैसा लगाने के बाद सालों तक लाखों का प्रॉफिट आज के समय में किसी के भी घर में एलोवेरा से जुड़ी कोई न कोई प्रोडक्ट ज़रूर मिल जाएगी चाहे वो कॉस्मेटिक हो या फिर आविर्वेदिक अब एलोवेरा का अस्तमाल जम कर किया जा रहा है यही कारण है कि इसकी डिमांड मार्केट में काफी ज्यादा है इसमें विटमिन्स और मिनरल्स भरपूर मात्रा में होते हैं इसके साथ ही इसमें एंटिमाटिक और एंटिफंगल जैसे गुण भी मौजूद रहते हैं आज जब हर तरफ क्यामिकल प्रोडक्ट्स मिलने लगे हैं तो लोग नाचुरल और और और्गनिक की तरफ ज्यादा ध्यान दे रहे हैं इस नजरिये से देखा जाए तो एलोवेरा के बिजनस में आप खुब प्रॉफिट कमा सकते हैं ये हैं एलोवेरा की खास बात एलोवेरा की विराइटी की बात करें तो सबसे ज्यादा फेमस विराइटी है चैंसिस, लिटरेलिस, एलो, एपसिनिका मौजोगा समय में सबसे ज़्यादा इस्तमाल में लाई जाने वाली और जिसकी खेती जम कर की जा रही है वो है बावोडेंसिस एलोवेरा की एक और खास और इंट्रिस्टिंग बात ये है कि इसकी खेती करने के लिए आपको सिर्फ एक बार इंवेस्ट करना होता है क्यानि एक बार पैसा लगाए और पांट साल तक एलोवेरा पौधे से आप लाप कमा सकते हैं एलोवेरा बिजनिस की बेसिक जानकारी आप बात करते हैं इसके बिजनिस के बारे में एलोवेरा का व्यापार आप दो तरह से कर सकते हैं एक इसकी खेती करके, दूसरा इसके जूस या पाउडर के लिए मशीन लगा कर एलोवेरा का उप्योग हर्बल, कॉस्मेटिक उत्पात, जूस और दवा कंपनियों में ज्यादा हो रहा है इसके उत्पादन में खर्च कम होने के साथ ही लाब मार्जिन ज्यादा है एलोवेरा की खेती, एलोवेरा की खेती के लिए सबसे इंपोर्टन बात ये कि खेत में ज्यादा नमी ना हो साथ ही खेट के आसपास पानी ज्यादा ना हो एलोवेरा के लिए रेतीली मिट्टी सबसे बेस्ट मानी जाती है इसके सबसे ज़ादा इंट्रेस्टिंग बात ये है कि एक बात पौधा लगाने के बाद आप अपने पौधों से निकलने वाली बेवी प्लांट को दूसरी जगे आसानी से शिफ्ट कर सकते हैं और इस तरह पौधों की संख्या बढ़ती चली जाती है एक एलोवेरा का पौधा तीन से चार महीने में बेवी प्लांट देता है यानि साल में आप दूसरी क्यारी आसानी से तयार कर सकते हैं वो भी बिना पैसे लगाए एलोवेरा फार्मिंग कॉस्ट इस बिजनस में लगभग साथ हजार तक का खर्च जाता है प्लांट की बात करें तो 27,500 रुपे में पौधे मिल जाएंगे गोबर के खाथ पौधों की सचाई में लगने वाला खर्च लगभग 8,750 रुपे है वही पाकजिंग और अन्य खर्च में लगभग 14,500 रुपे लग सकते हैं प्रॉफिट की बात एलोवेरा की खेदी के वेबसाई में आप लगभग 60,000 रुपे तक खर्च करके इसके बौधे, पत्तियां और बेबी प्लांट बेच कर इसका जेल निकाल कर डिरिक्ट किसी भी कंपणी को ट्रांसपोर्ट करके आप 5,600,000 रुपे तक का प्रॉफिट आसानी से कमा सकते हैं कम लागत में हांड वॉश सोप का बिसनस भी शुरू कर सकते हैं अगर जूस का बिसनस शुरू करना चाहते हैं तो लगभग 8,000,000 रुपे लगा कर इसकी शुरुआत की जा सकती है और प्रति दिन 150 लीटर जूस तयार करने की कैपसिटी वाली मशीन अगर आप लगाते हैं तो ये मशीन आपको लगभग 7,000,000 रुपे में मिल जाएगी एक लीटर जूस बनाने में लगभग 40 रुपे खर्च होते हैं इस जूस को सीधे बिना किसी ब्रैंड लिबल लगाए, कमपनियों को सप्लाइ करें और इसकी खीमत आपको 1,500 रुपे प्रति लीटर आसानी से मिल जाएगी ऐसे में आप रोजाना 22,500 रुपे तक कमा सकते हैं इस बिसनेस में सरकार का साथ एलोवेना जूस के बिसनेस के लिए सरकार 90% तक का लोन देती है साथ ही इस पर 3 साल तक कोई ब्याच नहीं लगाती इसके अलावा इस पर 25% तक की सबसिडी भी सरकार के द्वारा मोहया कराई जाती है तो अब देर किस बात की? अगर आप भी ब्लान कर रहे हैं बिसनेस शुरू करने का लेकिन बजट की बज़े से पीछे हट रहे है तो ये बिसनेस आपके लिए है पॉफेक्ट कम इंवस्मेंट में ज्यादा मुनाफ़ा ओके क्रेडिट बिसनेस ओके है